वैसे तो ये नाश्ता मेरा हमेशा से ही फेवरेट रहा है, लेकिन काफ़ी टाइम से मैं इसको बना नहीं पाई थी। तो आज मैंने ना सुबह से ही सोच लिया था कि आज मैं नाश्ते में इसे ही बनाने वाली हूँ। तो सबसे पहले तो आपका Raksha ki Rasoi में बहुत बहुत स्वागत है इस नई रेसिपी के साथ। बहुत ही स्पेशल रेसिपी है फ्रेंड्स, इसे ट्राई ज़रूर करिएगा। और हाँ, रेसिपी अच्छी लगे तो ही वीडियो को लाइक करिएगा, वरना डिसलाइक भी आप कर सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला काम है हमारा आटा गूंथना। तो आज गुथा हुआ आटा रखा ही नहीं था, तो मैंने सोचा चलो नया गूँथ लेती हूँ, आपको दिखा भी दूँगी। तो देखिए, मैंने इसमें सिर्फ थोड़ा सा नमक और दो चम्मच के करीब घी डाला हुआ है। नॉर्मली हमारे घर पे क्या होता है, जब हम रोटी के लिए आटा गूँथते हैं ना, बहुत से घरों में मतलब डाला जाता है नमक घी, लेकिन मेरे घर पे बिल्कुल सिंपल आटा गूँथा जाता है, ना नमक डाला जाता है ना घी। तो अगर आपके यहाँ भी नहीं डाला जाता है तो ऊपर से आप इसमें नमक मिला लीजिएगा और थोड़ा सा घी या फिर तेल डाल दीजिए। इससे क्या है कि जो नाश्ता हम खाएंगे ना वो सूखा सूखा सा नहीं लगेगा, आटा में एक मॉइस्चर सा आ जाता है। तो हमने आटा को गूँथ लिया है। अब इसको क्या करेंगे, हम रेस्ट के लिए छोड़ देंगे जब तक हम दूसरी तैयारी कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने आधा कप चना दाल को दो घंटे के लिए भिगो करके रख दिया था। चना दाल काफ़ी जल्दी फूल जाती है, दो घंटे में ही देख सकते हैं अच्छे से फूल गई है। अब यहाँ पे मैंने पाँच छः कलियाँ लहसुन की ले ली हैं, एक टुकड़ा अदरक का ले लिया है जिसको इस तरह से पतला पतला कट कर लिया है, तीन हरी मिर्ची ले ली हैं, आधा चम्मच साबुत धनिया और आधा चम्मच जीरा ले लिया है। अब हम लेंगे मिक्सी का जार, इसमें सबसे पहले हम डालेंगे ये सभी चीज़ों को हम डालेंगे और साथ में ही हमें चना दाल को डाल करके इसको पीसना है। वैसे तो आज की जो रेसिपी है ये काफ़ी फेमस रेसिपी है, जब मैं पूरी बनाऊंगी ना तब आपको पता चलेगा कि हाँ ये रेसिपी तो हमने भी खाई है। अगर आप गांव से बिलोंग करते होंगे ना तो डेफिनेटली आपने खाई होगी, बहुत टेस्टी लगती है। तब क्या करेंगे, हमने यहाँ पे चना दाल डाल दी है। अब हम इसको बढ़िया से पीस लेंगे। कोशिश करनी है कि पानी ना डालो, लेकिन अगर आपको पीसने में दिक्कत हो तो आप इसमें थोड़ा बहुत पानी ऐड कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा मत करिएगा, जितनी ज़रूरत हो बस उतना ही पानी ऐड करिएगा। तो यहाँ पे हमने इसको पीस लिया है दाल को बढ़िया से। अब दाल को निकाल लेते हैं हम एक मिक्सिंग बाउल में। तो आप देख सकते हैं दाल को हमने थोड़ा सा मोटा सा और दरदरा टाइप का पीसा है। बहुत पानी डालते हैं तो ये एकदम पतली हो जाती है, तो यहाँ पे हमें पतली दाल नहीं चाहिए, थोड़ा सा गाढ़ी ही चाहिए। तो अब क्या करेंगे, इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो हम डाल रहे हैं हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, थोड़े से भुने हुए जीरे का पाउडर। आप चाहे तो इसमें चटपटा फ्लेवर देने के लिए और भी मसाले डाल सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे थोड़ा सा एक चीज़ डाल रही हूँ, ये है प्याज का पाउडर। आपके यहाँ अगर प्याज का पाउडर नहीं है, वैसे तो मैंने बनाना बताया था, लेकिन नहीं है तो आप क्या कर सकते हो, बारीक बारीक प्याज काट के डाल सकते हो, उससे भी प्याज का फ्लेवर बढ़िया आएगा। थोड़ा सा काला नमक डालेंगे और सादा वाला नमक डालेंगे। बस इतने ही मसाले डाल रही हूँ। आपको थोड़ा सा अगर चटपटा सा फ्लेवर पसंद है तो आप इसमें पाव भाजी मसाला ऐड कर सकते हैं, आप इसमें चाट मसाला ऐड कर सकते हैं, अपने हिसाब से जो भी आप चाहें। तो ये हमारी जो फिलिंग है बनके बिल्कुल तैयार हो चुकी है। तो यहाँ पे आटा भी हमारा पाँच छः मिनट हो चुके हैं, रेस्ट के लिए रखा था, तैयार हो गया है। अब इसको क्या करेंगे, हम छोटी छोटी सी इस तरह से लोइयाँ कट कर लेंगे। लोई का साइज़ रखना है पूड़ी के लोई के बराबर। अब एक लोई को लेंगे, थोड़ा सा हम यहाँ पे परथन भी लगाएंगे और इसकी हम रोटी बना के तैयार करेंगे। मतलब इसको हमें ना एकदम पतला सा बेलना है, जितना पॉसिबल हो सके इतना रोटी होती है। साइज़ हमने छोटा लिया है, पूड़ी के साइज़ की लोई ली है, लेकिन हमें बेलना इससे रोटी है। तो इससे क्या होगा, काफ़ी पतले साइज़ की रोटी हमारी बेल के तैयार होगी। तो ये देखिए हमने रोटी को बेल के तैयार कर लिया है। अब ये जो हमने चना दाल की फिलिंग बना के रखी हुई थी ना, उस फिलिंग को हमें इसके अंदर भरना होगा। यहाँ पर फ्रेंड्स मैं आपको फिर से याद करा दूं, अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। मुझे बहुत खुशी होती है जब वीडियो को आप लाइक करते हो और शेयर करते हो। एक मोटिवेशन मिलता है कि हाँ, आप लोग मेरे वीडियो को पसंद कर रहे हैं और मुझे ऐसी ही अच्छी अच्छी रेसिपी आपके लिए लानी चाहिए। तो बस फिलिंग को भरने के बाद इसका हम कुछ इस तरह से रोल बनाएंगे। आखिरी में थोड़ा सा हम पानी लगा देंगे और इसके दोनों किनारों को अच्छे से ज्वाइंट कर देंगे। आप चाहे तो इन ज्वाइंट्स में पानी भी लगा सकते हैं, आप चाहे तो इसको ऐसे ही अच्छे से ज्वाइंट कर सकते हैं बिना पानी के भी, ठीक है। तो कुछ इस तरह से हमें इसको बना लेना है बिल्कुल गोल शेप में। क्योंकि आज हम इसको बहुत ही डिफरेंट शेप देने वाले हैं, इसलिए मैंने इसको इस तरीके से बनाया है। तो इसी तरह से हम और भी बना करके तैयार कर लेंगे। बहुत आसान है फ्रेंड्स, बस रोटी जैसा बनाना है। फिलिंग को इस तरह से लंबाई में रखना है और इसको रोल कर देना है। साइड्स में पानी लगाना है और किनारे पर भी पानी आप लगा सकते हैं। नहीं लगाते हैं तो आपको अच्छे से इसको दबाना होगा ताकि ये खुले ना। तो इसी तरीके से हम सभी बना करके तैयार कर लेंगे। अब इसी चीज़ को आप दूसरे तरीके से भी बना सकते हैं। अगर आपको इस तरह से रोल रोल नहीं करना है, आपको झंझट लगता है, तो आप क्या करिए, सीधे सीधे एक लोई को लीजिए, हाथों की मदद से फैलाइए, बेलने की भी ज़रूरत नहीं है। इस फिलिंग को भरिए और बस इस तरह से बंद कर दीजिए। जैसे हम लोग मोमोज़ भरते हैं, आलू के पराठे बनाते हैं तो फिलिंग भरते हैं, कचौड़ियाँ भरते हैं ना, उस तरीके से। और बस इसको चपटा करेंगे और एक पेंसिल या कोई भी स्टिक ले लेंगे, उसकी मदद से इस तरह से बीच में होल कर देंगे। पूरा होल नहीं करना है आर पार, वरना जो फिलिंग है ना वो निकल जाएगी। इस तरह से कर देंगे तो जैसे मेदू बड़ा होता है ना, उस तरीके से इसका शेप आ जाएगा। तो देख सकते हैं हमारा जो नाश्ता है बनने के लिए बिल्कुल तैयार है। कढ़ाई में हमने पानी डाला हुआ है एक गिलास के करीब, एक जाली वाली जो छन्नी आती है उसको रखा है। एक एक करके सभी नाश्ते को हम इसके ऊपर रखते जाएंगे।
और गैस की फ्लेम कर देंगे मीडियम। जैसे ही पानी में भाप बनने लगेगी तो इसको हम कवर कर देंगे और कम से कम 10 से 15 मिनट के लिए बिल्कुल धीमी आंच पर इसको पकने देंगे। याद रखिए अच्छे से पकाना ज़रूरी है क्योंकि ये गुत्थे या गेहूँ के आटा का है तो कच्चा ना लगे, इसलिए बहुत अच्छे से पकाइएगा। 10 से 15 मिनट बाद एक टूथपिक की मदद से हम चेक करेंगे अंदर की दाल पकी या नहीं, तो दाल बिल्कुल सूखी है तो इसका मतलब है ये अच्छे से पक चुकी है। आटा भी हमारा अच्छे से पक गया है। तो आटा जब पक जाता है ना तो इसमें एक चमक आ जाती है, शाइन आ जाती है, वो इंडिकेशन होता है कि आटा जो है वो पक गया है। अब इनको हम इस तरह से कट कर लेंगे। तो पहले मैं सोच रही थी इसके चार टुकड़े करूँ, लेकिन नहीं, मैं दो ही करूँगी। तो पता है ये कैसा शेप आ गया, जैसे हम लोग मैक्रोनी बनाते हैं ना बच्चों के लिए जो बनाते हैं, वो शेप आ गया है। बिल्कुल ऐसा लग रहा है जैसे मैक्रोनी हो बड़े साइज़ की। तो मुझे ये शेप बहुत अच्छा लगा, तो मैंने इसको बस दो ही भागों में रहने दिया। थोड़ा सा बड़ा है शेप, आप चाहे तो चार भी कर सकते। अब इसको हम ऐसे नहीं खाएंगे, इसमें हम एक स्पेशल तड़का लगाएंगे जिसकी वजह से ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। तड़का के लिए पैन में डालेंगे तेल, थोड़े से हम जीरा डालेंगे, सॉरी जीरा नहीं राई डाल रही हूँ मैं, आप जीरा भी डाल सकते हो। फिर इसमें हरी मिर्च डालेंगे, बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे और लाइट गोल्डन, बिल्कुल हल्का सा सुनहरा करना है प्याज को, ज़्यादा नहीं भूनना है। और जैसी प्याज हल्की सुनहरी हो जाएगी तो इसमें ये जो हमने नाश्ता बनाया हुआ है ना, इसको डालेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। आपको अगर ये नाश्ता थोड़ा सा ज़्यादा ही सॉफ्ट चाहिए ना तो आप इसमें थोड़े से पानी के छींटे लगा सकते हो। अब इसमें थोड़े से हम सफ़ेद तिल भी डाल देते हैं और तिल से क्या है देखने में अच्छे लगेंगे। और थोड़ा सा हम हरा धनिया भी डाल देंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको ढक करके हम दो तीन मिनट के लिए और पकने देंगे। वो हम इसलिए पकने देंगे क्योंकि ये आटा का है, अगर थोड़ी बहुत बाई चांस कसर रह गई है भाप में पकाते समय तो वो कसर इस टाइम पे पूरी हो जाएगी और ऊपर से इनका टेस्ट भी बढ़ जाएगा। तो मैंने यहाँ पे पाँच छः सॉरी तीन चार मिनट के लिए इसको अच्छे से ढक करके पका लिया है और फाइनली हमारा जो नाश्ता है बनके तैयार है। अब मैं बताती हूँ कि आप लोग यूपी में एक रेसिपी फेमस है भकोसे, ठीक है, चना दाल और आटा के वो भी बनते हैं, बहुत टेस्टी लगते हैं। लेकिन उसका मैंने एक नया वर्जन बनाया है, उसको इमली की चटनी के साथ खाया जाता है, उसका शेप गुजिया के आकार में बनाया जाता है, फिर उसको कट किया जाता है। मैंने इसको शेप भी चेंज कर दिया है और इसमें तड़का लगा के इसको नया टेस्ट भी दिया है। ये बहुत अच्छा लगता है। जैसे इमली की चटनी नहीं बना पाते, इतना टाइम नहीं मिल पाता है, तो आप इस ट्रिक से इनको बना करके एंजॉय कर सकते हैं। बहुत टेस्टी लगते हैं फ्रेंड्स, बिल्कुल मज़ेदार नई रेसिपी है, आप इसको ज़रूर ट्राई करना ब्रेकफास्ट में चाहे शाम के नाश्ते में, खूब पसंद।